यह अभी situation क्या है अगर इस पत्ते को देखो के ध्यान से ठीक है यह पत्ता अंदर से कटा हुआ है अंदर से कटा हुआ निकला है ठीक अब यह पोधे की ऊपर की चोंच है है ना जो पॉंगा सामने से निकलता है उसका मुह है ठीक है और पहले से कटा हुआ यहीं पर रखा यह अभग निकले काटा हुआ अभी काफी सारे समझें कि यह वाईरस आ गया या इसा कुछ भी नहीं है इस पत्ते को भी देखो Gli यह अंदर से फटा हुआ निकले ठीक है आपने मक्का में समझा होगा एक इल आ इसको टच किया होगा उसका अशर आप दिख रहा है जब पत्ता निकल के बाहर आए जैसे पॉंगा उपर बढ़ रहा है और इसको कहीं से है थोड़ा सा चपा दिया अब यह खुलेगा तो फट फट के निकलने वाला है बाहर जो पत्ता अभी अंदर है अभी निकला नहीं लेकिन वहां तना छेदक ने जो हॉल बना दिया उसकी वजह से यह उसकी चोंच पहले से इसके साथ में चिपक के आ गई अब जो पत्ता निकलेगा वह इससे और ज्यादा फट के आए गया इसमें हमें ऐसा नहीं समझना है कि व समझो गेना कि चार से 5 पहले मक्का में कोई इस प्रे नि देते तैं अंधे और पक्ती थी आज बिना 3 spray के कम सगम तीन इस प्रे वर्ना मगाद इस नहीं होती है कि में मक्का पकाना हे इतनी बड़ी भी हइट्प करना उसमें यह जो इल आ रही है, सेंटर पोंगे को खारी, वही अभी केली में आ रही है गुर्यानपुर का मैंने अपने एगर वीडियो देखा हो, तो 1 साल पहले का मैंने बंच का वीडियो बनाया थías कि एक तरब से पुरा पीला हो गया एक तरब से ह़रा है, वो बंच उन्सके खेत में जाकर आप देखोगे ना तो यहाँ पर छेद हो चुके हैं तना छेदक के जब बंच निकलता है और उस समय तना छेदक लगा है तो वो बंच की वया उसको जो नसे उस साई आई है उसको खालिया उसने अब उस तरफ का कलर अलग रहेगा दूसरी तरफ का कल खुझबू रहेगी और मिट्टी का अरक रहीगा किसी गाय भेच को जानवर को जो साकहारी पराणी है जो पत्ते खाता है मिट्टी का इसस्प्रे किया हुआ आप उसको खिला कर देखो खाईगा निटको पहुत कहां ही काफी अपनी दूर हटता है तो इल्ली क्या करता है स शुरुवात करना ही पड़ेगा हर किसान को वरना ही हैक्अक के ळुच्वाय ऑगने करना सब्सक्राइब